अब यहाँ पर हमारे पास एक ग्राफ बना हुआ है y बराबर एफ एक्स का, और इस ग्राफ को देख के हमें y बराबर एफ डैश एक्स का ग्राफ बनाना है। अब मैं चाहता हूँ एक बार तुम वीडियो पॉज करके इसके बारे में सोचने की कोशिश करो, और अगर तुम सोच रहे होगे कि इतने टेढ़े मेढ़े फंक्शन का एफ डैश एक्स मैं कैसे निकालूंगा, तो मैं यहाँ पर तुम्हें समझाना चाहूँगा कि ये फंक्शन टेढ़ा मेढ़ा तो है, लेकिन इसके छोटे छोटे टुकड़े अगर हम कर दें तो उनका एफ डैश एक्स निकालना हमारा थोड़ा आसान हो जाएगा। जैसे अगर मैं इस एफ एक्स को इन पांच टुकड़ों में तोड़ दूं तो इन टुकड़ों को अलग अलग देखना हमारे लिए काफ़ी आसान हो जाएगा। तो अब जब हमारे पास इसके टुकड़े आ चुके हैं, चलो इस पहले टुकड़े को देखते हैं। ये जो पार्ट है ये मुझे एक डाउनवर्ड पैराबोला जैसा दिख रहा है, और अगर मैं इसका एफ डैश एक्स निकाल रहा हूँ, यानी कि मैं इस पे पॉइंट्स पे टेंजेंट की स्लोप निकाल रहा हूँ। अगर मैं ये पहला पॉइंट देखूँ जहाँ से ये शुरू होता है तो इस पे कुछ पॉजिटिव स्लोप है टेंजेंट की। अगर मैं आगे बढ़ूँ तो भी पॉजिटिव स्लोप है, लेकिन अगर मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूँ तो मैं देख रहा हूँ कि ये जो पॉजिटिव स्लोप है ये तो कम होती जा रही है। ये स्लोप कम होती जा रही है इस पॉइंट तक जहाँ पर इसकी स्लोप बिल्कुल ज़ीरो हो गई है। ये मेरी एक हॉरिजॉन्टल लाइन है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस ग्राफ का जो एफ डैश एक्स है, यानी कि टेंजेंट की स्लोप है, ये एक पॉजिटिव वैल्यू से शुरू होती है और वो घटते घटते ज़ीरो तक आ जाती है। तो यानी कि अगर मैं इसे बनाऊं तो मैंने एक पॉजिटिव वैल्यू से शुरू किया और वो वैल्यू घटते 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 ज़ीरो तक आ गई। अब तुम्हारे दिमाग में एक ख्याल आ रहा होगा कि ये जो घट रही है स्लोप, ये मुझे कैसे पता कि एक स्ट्रेट लाइन के हिसाब से घट रही है? क्या पता ये ऐसे घट रही हो या फिर ये ऐसे घट रही हो। और तुम्हारा सोचना बिल्कुल ठीक है, हमें ग्राफ की इक्वेशन तो दी नहीं हुई है, हम बस यहाँ पर एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। बहुत सारे कर्व्स ऐसे बढ़ के घटते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं होता कि उनकी स्लोप इस स्ट्रेट लाइन के हिसाब से घटती है। लेकिन अगर हमने इसको एक पैराबोला माना है तो इसके टेंजेंट की स्लोप एक स्ट्रेट लाइन के हिसाब से ही घटेगी। और इस चीज़ को हम और ढंग से पढ़ेंगे जब हम पैराबोलिक फंक्शंस का differentiation करेंगे। अभी के लिए तुम्हें मेरी बात माननी होगी कि ये जो घट रहा है ये एक स्ट्रेट लाइन के हिसाब से घट रहा है। अब अगर मैं आगे जाऊं, यहाँ पर मेरी स्लोप हो चुकी है ज़ीरो। अब अगर मैं आगे जाऊं तो मेरी स्लोप नेगेटिव होनी शुरू हो जाती है। ये जो वैल्यू है ये मेरी नेगेटिव है। इसके बाद अगर मैं अगली टेंजेंट बनाऊं तो मेरी स्लोप और नेगेटिव है। और इस पॉइंट पे जहां पर ये मेरा पहला टुकड़ा टूट रहा है, इस पॉइंट पे भी मेरी स्लोप नेगेटिव होगी। और यहाँ से मैं देख सकता हूँ कि मेरा ग्राफ सिमेट्रिक है, यानी कि जैसे ये बढ़ता है वैसे ये घट जाता है। यानी कि अगर मैं इसका ग्राफ बनाऊं तो यहाँ पर इसकी वैल्यू ज़ीरो है और यहाँ से इसकी वैल्यू नेगेटिव होनी शुरू होती है और ये नेगेटिव होती रहती है होती रहती है इस पॉइंट तक जहाँ पर इसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा नेगेटिव हो जाती है। और अगर मुझे फिर से अंदाज़ा लगाना हो तो मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि मेरा पैराबोला सिमेट्रिक है, मैं बोल सकता हूँ कि जितनी लंबाई इस लाइन की है उतनी ही लंबाई इस लाइन की भी होगी। जितने पॉजिटिव स्लोप से इसने शुरू किया होगा उतनी ही नेगेटिव मेरी स्लोप इसकी आखिरी में आ गई होगी। तो ये तो हो गया मेरा पहला टुकड़ा। इसको अगर मैं यहाँ से हटाऊं, अब अगर हम आगे देखें तो इस पॉइंट पर जहां पर हमारा पहला टुकड़ा खत्म होता है और दूसरा टुकड़ा शुरू हो जाता है, इस पॉइंट पर तो मेरी टेंजेंट की स्लोप डिफाइंड ही नहीं है।
अगर किसी पॉइंट पर मेरी एक से ज़्यादा टेंजेंट बन रही है, ये मेरी इतनी सारी टेंजेंट्स बन रही हैं, तो मैं बोलूँगा कि इस पॉइंट पे मेरी टेंजेंट की स्लोप डिफाइंड ही नहीं है। मेरी कोई एक टेंजेंट नहीं आ रही है कि मैं बोलूँ कि इस पे यहाँ पर इसकी स्लोप इतनी हो जाएगी। इसलिए मुझे एफ डैश एक्स वाले ग्राफ में से इस पॉइंट को हटाना पड़ेगा, क्योंकि इस पॉइंट पे मेरा एफ डैश एक्स डिफाइंड ही नहीं होगा। तो यहाँ से अगर मैं इसको ठीक करूँ, ये जो मेरा पहला टुकड़ा था ये इस पॉइंट पे ओपन हो जाएगा। अब अगर मैं इस पॉइंट से आगे बढ़ूँ तो मेरा काम थोड़ा सा आसान है। यहाँ पर मैं देख सकता हूँ कि ये एक स्ट्रेट लाइन है और क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन है तो इसकी एक कांस्टेंट स्लोप होगी और इस स्ट्रेट लाइन की एक पॉजिटिव कांस्टेंट स्लोप है। तो इसका अगर मुझे ग्राफ बनाना हो तो मैं बोल सकता हूँ कि ये जो दूसरा टुकड़ा है इसकी एक पॉजिटिव कांस्टेंट स्लोप होगी, लेकिन वो इस कोने पे डिफाइंड नहीं होगी। और रही बात इस दूसरे कोने की, तो यहाँ पर तो मेरा फंक्शन ही टूट गया है। यहाँ पर अगर मेरा फंक्शन टूट गया है तो यहाँ पर तो मैं टेंजेंट की स्लोप निकाल ही नहीं पाऊंगा। यहाँ पर मेरे टेंजेंट की स्लोप डिफाइंड नहीं होगी। और अगर टेंजेंट की स्लोप डिफाइन नहीं होगी, इसका मतलब एफ डैश एक्स भी डिफाइन नहीं होगा। तो मेरा दूसरा टुकड़ा कुछ इस तरह से बताता है कि इन दोनों पॉइंट्स को छोड़ दो, अगर इन एंड पॉइंट्स को अगर छोड़ दो तो बीच में मेरा फंक्शन एक कांस्टेंट स्लोप ले रहा है और कांस्टेंट स्लोप मतलब constant value f dash x की। तो ये तो हो गया मेरा दूसरा टुकड़ा। अब अगर मैं आगे बढ़ूं, अगर मैं अपना तीसरा टुकड़ा देखूं, तो ये वाली जो लाइन है, ये लाइन मुझे इस ग्रीन वाली लाइन के पैरेलल दिख रही है और अगर ये दोनों पैरेलल हैं तो ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस से बराबर एंगल बना रही होंगी और अगर बराबर एंगल बना रही होंगी तो इनकी स्लोप बराबर होगी। तो यानी कि इसकी भी एक पॉजिटिव कांस्टेंट स्लोप होगी जो बराबर हो जाएगी इस ग्रीन वाली लाइन के। तो अगर मैं एंड पॉइंट्स की बात ना करूं, अगर मैं बीच वाले सारे पॉइंट्स की बात करूं, तो उनकी स्लोप बिल्कुल बराबर हो जाएगी ग्रीन वाली लाइन के। और इस एंड पॉइंट पे हम दोबारा देख सकते हैं कि मेरा ग्राफ एफ एक्स का डिसकंटिन्यूस हो गया है और क्योंकि ग्राफ में ब्रेक आ गया है तो मैं बोलूँगा मेरा एफ डैश एक्स भी डिफाइन नहीं होगा और यहाँ पर भी मैं इसको ओपन कर दूंगा। अब बात करते हैं इस चौथे टुकड़े की। यहाँ पर मेरा फंक्शन एक पॉजिटिव वैल्यू ले रहा है और देखा जाए तो ये वैल्यू मेरी कांस्टेंट है, यानी कि ना तो मेरा ग्राफ बढ़ रहा है ना कम हो रहा है। तो मतलब change in y with respect to x तो कुछ है ही नहीं। और हम ऐसे भी देख सकते हैं कि किसी भी पॉइंट पे अगर मैं टेंजेंट बनाऊंगा तो वो हॉरिजॉन्टल हो जाएगी और हॉरिजॉन्टल लाइन की स्लोप होती है ज़ीरो, यानी कि यहाँ पर मेरा एफ डैश एक्स हो जाएगा ज़ीरो। तो यहाँ पर चौथे टुकड़े में मेरा एफ डैश एक्स ज़ीरो के बराबर हो जाएगा। यहाँ पर मैं इसको ओपन कर देता हूँ क्योंकि इस पॉइंट पे मेरा एफ डैश एक्स डिफाइंड नहीं है। और अगर हम इस एंड पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर भी मैं देख सकता हूँ यहाँ पर एक शार्प मोड़ आ चुका है। यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो मेरी बहुत सारी टेंजेंट बन सकती हैं, बहुत सारी लाइंस हो सकती हैं इस कर्व को एक पॉइंट पे टच करके जा रही हूँ। तो मैं बोलूँगा यहाँ पर भी मेरा एफ डैश एक्स डिफाइंड नहीं है, तो इसको भी मैं यहाँ पर ओपन कर दूंगा। ये मैंने यहाँ पर ओपन कर दिया।
अब अगर हम बात करें इस आखिरी वाले पार्ट की, ये जो आखिरी वाला पार्ट है, यहाँ पर मुझे एक स्ट्रेट लाइन दी गई है जिसकी स्लोप एक नेगेटिव वैल्यू है। यहाँ पर मैं देख सकता हूँ कि एक ऑब्ट्यूस एंगल बना रही है एक्स एक्सिस के साथ, तो यानी कि इसकी स्लोप एक कांस्टेंट वैल्यू होगी जो कि एक नेगेटिव नंबर होगा। तो अगर मैं एक नेगेटिव स्लोप बनाऊं इस पार्ट में, ये मेरी नेगेटिव स्लोप हो जाएगी। इसको यहाँ से मैंने ओपन कर दिया और ये जो बीच की सारी वैल्यूज़ हैं यहाँ पर इसकी स्लोप नेगेटिव हो जाएगी। तो इस तरह से हमने एफ एक्स का ग्राफ यूज़ करके अपना एफ डैश एक्स का ग्राफ बना लिया।